असलाम लीकुम दिस जहांतर फ्रॉम अमाना.com और आज की वीडियो का मकसद आपको नोवा सिटी के हवाले से कुछ अपडेट्स प्रवाइड करना है तमाम जितने भी हमारे एक्जिस्टिंग क्लाइंट्स हैं व्यूवर्स हैं और जो हमें फॉलो करते हैं उनके लिए ये वीडियो बनाई जा रही है के कुछिलिंग हो रही थी कमेंट्स में सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे हवाले से के नोवा सिटी को रिंग रोड के ना बनने से या रिंग रोड के पॉस्पॉन होने से क्या disadvantages हो सकते हैं देखें सबसे पहले ये वीडियो आप लोगों के लिए हम इसलिए बना रहे हैं कि तमाम लोगों ने जो investments हमारे साथ किये उन लोगों के लिए crystal clear mind हो कि रिंग रोड का impact किसी project पे क्या है क्या उसको advantages होते हैं और क्या disadvantages होते हैं सबसे पहले मैं बात करूँगा कि रिंग रोड अगर नोवा सिटी के हवाले से जो connectivity की बात करें तो नोवा सिटी के पास already locations हैं already 3 accessibility हैं जिस पर वो already काम कर रहे हैं और already वहाँ पर government का काम चल रहा है रिंग रोड एक add-on है रिंग रोड एक advantage है जो के नोवा सिटी उससे फाइदा उठा सकता है बट वो नोवा सिटी उस पर dependent नहीं है नोवा सिटी की जो location है उसके 3 connectivity points हैं वो मैं आप से discuss करूँगा जिससे आपको clearly पता चल जाएगा के रिंग रोड का बनने से उनको advantages and disadvantages कोई नहीं है सबसे पहले मैं बात करूँगा हकला डियाई खान interchange जो हकला डियाई खान interchange है आप डियरेक उससे नोवा सिटी पे उतर सकते हैं नोवा सिटी motorway पे जो CPAC route बन रहा है उस पे डियाई खान हकला interchange से आप जैसी left होंगे तो डियरेक आप नोवा सिटी को अपरोच कर सकेंगे नमबर वन नमबर टू फते जंग रोड से भी आप जो है इसको access कर सकते हैं अगर airport से अगर आप आ रहे हैं या मुमताब सिटी से आ रहे हैं तो आप फते जंग रोड को यूज करते हुए नोवा सिटी को अपरोच कर सकते हैं और नोवा सिटी में दाखिल हो सकते हैं नमबर फ्री जो अभी बनने जा रहा है airport cargo road जो airport cargo road है वो भी इसकी अपरोच जो इसकी access है उसमें उसको फायदा देगा क्योंकि airport अगर आप नोवा सिटी पे खड़े हों तो आप airport का runway देख सकते हैं airport को देख सकते हैं तो वहाँ से आप अगर उसकी calculation करें minutes में, miles में तो आप जो airport cargo road है उससे 3 minute के अंदर नोवा सिटी के अंदर आ सकते हैं यह तो बात रही कि जो अभी current तोर पे जो locations हैं जो approaches हैं जो access है वो नोवा सिटी की यह है अब मैं बात करता हूँ कि अगर ring road बनने से या ring road ना बनने से नोवा सिटी की approach को क्या advantage क्या disadvantage होंगे आपकी screen पे यह ring road का पुराना map शो हो रहा है अभी जो पुराना map है किलिस्टल तो और पर आप अगर आप देखें तो हकला डियाई खान interchange के सामने अगर tool plaza जहां लिखावा है जहां पर 9.9 km package tool लिखावा है यह basically सबसे करीबी location बनती है नोवा सिटी की इससे बनने से क्या होगा कि airport को तो definitely ring road के planning में airport को तो facilitate करना है जितना भी cargo है क्योंकि जितनी भी आपके international couriers है या जो international trading होगी वो CPAC route पे होगी तो airport को cargo road तो देंगे ही देंगे plus जो ring road को accessibility दी जा रही है एरपोर्ट के साथ वो पुचाएगा nova city को फाइदा और वो किस तरीकी से फाइदा पुचा सकता है क्योंकि इसकी access में क्योंकि आप ring road का मकसद यह होता है कि ऐसा ring बनाया जाए जो कि शहर की traffic को disturb ना करे जो high traffic है जो heavy traffic है वो उसके साथ connect हो सके तो definitely अगर airport को एक interchange देंगे या airport को एक point देंगे ring road के अंदर तो उससे directly फाइदा होगा nova city को so nova city की जो approaches है वो तो है अगर वो बन जाते है तो उसको advantage होगा उसको disadvantage नहीं है तो nova city की जो developers है उनने already इस चीज को ऐसे design किया था कि तीन approaches तो already है ring road बनने से अगर इन्हें फाइदा हो जाता है तो definitely हमारे तमाम investors हमारे तमाम viewers हमारे clients को फाइदा होगा और अगर ring road postpone हो जाता है delay हो जाता है तो उससे nova city को कुछ खास फरक नहीं पड़ता क्योंकि already इसके पास approaches है already accessibility है और यह सिर्फ Nova city के लिए delay या postpone नहीं होगा तमाम जितने भी project हैं चाहिए वो आपके ring road के map मैप में आ रहे हैं उन तमाम को तमाम को फरक पड़ेगा Nova city का फाइदा यह है कि इनके पास already approaches हैं तो उनको इस तरीके से फरक नहीं पड़ेगा खैर इस video को बनाने का मक्सद यही था कि आपको Nova city की locations हैं उसकी approaches उसकी access के हवाले से पता चल जाए और ring road का differentiate कर सकें आप के ring road बनने या ना बनने से Nova city को कोई नुकसान नहीं होगा तो already access है, already location है, already यहाँ पर लोग investment करें तो it's a right time कि आप investment करके अपना फाइदा इससे उठा सकें airport से 3 minute की drive पे है, different virginity में आप देखें कि इस price में आपको इस package में आपको plots नहीं मिलेंगे जोके Nova city आपको provide कर रहा है so it's a pre-launching offer for you, आप जल से जल से फाइदा उठाएं और अपने plot को book कराएं thank you so much, अपना बहुत सा ख्यार लखें, हमें दीचे इजादत, Allah Hafiz